नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं इलेक्ट्रीशियन theory के व्यावसायिक स्वास्थ्य एवं सुरक्षा से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि आपके किसी भी आईटीआई लेवल के टेक्निकल एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण साबित होंगे। दोस्तों, ये प्रश्न वन लाइनर होंगे, हम इसमें पचास प्रश्न करेंगे दोस्तों। चल दोस्तों, इन प्रश्न को शुरू करते हैं। फ्यूज सदैव किस पर संयोजित करना चाहिए? राइट आंसर फेज पर, फेज तार पर फ्यूज संयोजित करना चाहिए हमेशा। अगला है, विद्युत कार के जूते प्रायः किससे बने होने चाहिए? यानी विद्युत कार यानी इलेक्ट्रीशियन के जूते किसके बने होने चाहिए? रबड़ के। सुरक्षा संकेत कितने प्रकार के होते हैं? राइट आंसर चार प्रकार के, जो कि निषेधात्मक संकेत, अनिवार्य संकेत, चेतावनी संकेत और सूचनात्मक संकेत। अगला प्रश्न है, विद्युत से लगी आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए? राइट आंसर रेत का। लकड़ी, कागज, कपड़ा, जूट, जूट है यहाँ पर, आदि में लगी आग की श्रेणी की होती है, किस प्र-, किस श्रेणी की होती है? राइट आंसर ए श्रेणी की। इसे बुझाने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। विद्युत सप्लाई कितने प्रकार की होती है? राइट आंसर दो प्रकार की, जो कि एसी और डीसी प्रकार की होती है। निम्न में से कौन से सुरक्षा उपकरण पीपीई की श्रेणी में आते हैं? राइट आंसर है चश्मा, दस्ताने, सुरक्षा पेटी, ये सभी। कार्यशाला में सु-, असुरक्षित पहनावे के अंतर्गत क्या आता है? ढीले कपड़े, टाई, मफलर आदि। लाल रंग का बॉर्डर तथा लाल रंग की क्रॉस पट्टी किस प्रकार की सुरक्षा चिन्ह में बनाई जाती है? निषेधात्मक। सूचनात्मक सुरक्षा चिन्ह का धरातल किस आकार का होता है? राइट आंसर वर्गाकार का।
विद्युतमय तार के संपर्क में आए व्यक्ति के बचाव के लिए आप क्या प्रथम कदम उठाएँगे? राइट आंसर, उसे विद्युतमय तार से छुड़ाएँ, जो कि मेन स्विच पहले ऑफ करना चाहिए। निम्न में से कौन सा सुरक्षा चिन्ह वृत्त में दर्शाया जाता है? राइट आंसर, निषेधात्मक चिन्ह। अगला है, निम्न में से कौन सा चिन्ह 415 वोल्टेज का खतरा को प्रदर्शित करता है? राइट आंसर, चेतावनी चिन्ह। अगला है, कौन सा चिन्ह दर्शाता है कि अमुक चीज को अवश्य किया जाना चाहिए? राइट आंसर, अनिवार्य चिन्ह। विद्युत तारों में लगी आग को बुझाने के लिए प्रयोग किया जाने वाला अग्निशामक यंत्र है कार्बन टेट्राक्लोराइड युक्त यंत्र। अगला है दोस्तों, विद्युत उपकरणों और ऐसे आग वाले प्रतिष्ठानों में किस प्रकार के आग बुझाने वाले यंत्रों का प्रयोग करते हैं? राइट आंसर, हेलोन प्रकार के। पेट्रोल से लगी आग को बुझाने के लिए डैश डैश का प्रयोग किया जाता है, फोम टाइप अग्निशामक यंत्र का। सी सी एल फोर का पूरा नाम क्या है? Carbon tetrachloride. सभी श्रेणी प्रकार की आग बुझाने के लिए निम्न में से किस आग बुझाने वाले यंत्र का प्रयोग किया जा सकता है? राइट आंसर, सीटीसी अग्निशामक यंत्र। अगला है, लिक्विफाइड गैसों द्वारा लगी आग को बुझाने के लिए किस श्रेणी आग बुझाने वाले अग्निशामक यंत्र उपयुक्त है? ड्राई पाउडर अग्निशामक। अगला है दोस्तों, निम्न में से किसमें लगी आग के लिए शीतल जल की बौछार उपयुक्त रहती है? कागज, लकड़ी में लगी आग। तैलीय सतह की सफाई हेतु क्या प्रयुक्त करना चाहिए? लकड़ी का बुरादा। प्राथमिक उपचार बॉक्स में घाव भरने के लिए कौन सी ट्यूब रखी जाती है? राइट आंसर बीटाडीन। अगला है, विद्युत सप्लाई के तार से चिपके व्यक्ति को दूर करते हैं, किससे दूर करते हैं? राइट आंसर है दोस्तों, सूखी लकड़ी से। यहाँ पर दिया नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ, सूखी लकड़ी से कोई छड़ी हो उसी में से उसको हटाना चाहिए। अगला है, जब धारा बहुत निचले स्तर पर होती है तो विद्युत झटके का व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? राइट आंसर, संपर्क स्थान पर मामूली जलन होगी। अगला है दोस्तों, कृत्रिम श्वास क्रिया की सरलतम विधि क्या है? मुंह से मुंह में श्वास देना। अगला है, निम्न में से किस विधि में पीड़ित को पीठ के बल लिटाकर उसकी पीठ के नीचे तकिया लगाते हैं? राइट आंसर सिल्वेस्टर विधि में। कृत्रिम श्वसन की सैफर विधि को एक मिनट में लगभग कितनी बार दोहराना चाहिए? बारह से पंद्रह बार। यदि किसी महिला कारीगर को मुँह से मुँह में श्वास देना हो तो उपयुक्त विधि क्या है? रबर वाल्व वाल्व का प्रयोग करें। अगला है दोस्तों, विद्युत चालित उपकरणों का निर्माण, अनुरक्षण और मरम्मत का कार्य करने वाला कारीगर क्या कहलाता है? राइट आंसर विद्युतकार कहते हैं, यानी इलेक्ट्रीशियन। श्रेणी सी टाइप की अग्नि में में किस प्रकार की आग आती है? गैस की। चेतावनी चिन्ह की पृष्ठभूमि किस रंग की होती है? पीले रंग की। अगर कोई व्यक्ति बेहोश हो जाता है तो पहली कार्यवाही क्या होगी? व्यक्ति की सांस जांच करें। किसी दुर्घटना की अप्रत्यक्ष लागत क्या होती है? घायलों के अनुत्पादक समय की लागत। निम्न में से कौन सा शब्द फाइव एस प्रणाली का भाग नहीं है? फाइव एस प्रणाली का भाग है दोस्तों, साइन, सॉर्ट, सस्टेन आदि। अगला दोस्तों, आग बुझाने की मशीन में कौन सा रंगीन बैंड कार्बन डाइऑक्साइड सामग्री को दर्शाता है? काला। अगला है, पेट्रोल, तार, पेंट जैसे ज्वलनशील तरल पदार्थों के कारण किस वर्ग की आग लगती है? वर्ग बी की आग लग जाती है। Vent chemical fire extinguisher mail इस्तेमाल में इस्तेमाल होने वाला मुख्य घटक, मुख्य तत्व कौन सा है? पोटेशियम। अगला है, विद्युत आग में किस प्रकार की अग्निशामक यंत्र का प्रयोग किया जाता है? हेलॉन सीटीसी वाले, हेलाइन टाइप, हेलाइन टाइप को जो होते हैं यंत्र, उनसे। अग्नि ध्वनि संकेत प्रणाली के भाग को क्या कहते हैं? धुआं और ऊष्मा डिटेक्टर, घंटियां, डीकैम पैनल, अलार्म, बैटरियां आदि। अगला है दोस्तों, कितने मिली एम्पियर से अधिक विद्युत धारा वाले बिजली के झटके से त्वचा जल जाएगी? 200 मिली एम्पियर से।
विद्युत उपकरणों पर किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए? झाग प्रकार के। तेल, ग्रीज, पेंट से लगने वाली आग कौन से रूप से रूप में वर्गीकृत की जाती है? बी टाइप, जो द्रव से आग लगती है। धूम्रपान निषेध का निषेधात्मक चिन्ह, यहाँ निषेधात्मक है दोस्तों, प्रदर्शित करने के लिए किस प्रकार की आकृति का उपयोग किया जाता है? वृत्ताकार। सामान्य उम्र और स्वस्थ वाला व्यक्ति का प्रतिरोध कितना होगा? एक किलो ओम या नौ मिली एम्पियर। अगला दोस्तों, विद्युत उपकरण का उपयोग करते समय निम्न में से कौन सी सावधानी अपनानी चाहिए? राइट आंसर, कोई नंगा तार नहीं पकड़ना चाहिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बुनियादी सुरक्षा नियमों में से एक है? मशीन चलाते चलाने के दौरान कर्मचारी को सावधानी बरतनी चाहिए। अगला है दोस्तों, मानव शरीर पर बिजली के झटके का प्रभाव निम्नलिखित पर निर्भर करता है। लाइन वोल्टेज पर। वर्कशॉप में भारी सामान उठाते समय अधिकतम भार शरीर के किस अंग पर होना चाहिए? पैरों पर। निम्नलिखित में से कौन सा रोधक पदार्थ कपास के टुकड़े के रासायनिक उपचार से बनाया गया है? राइट आंसर, रासायनिक रीति से बनाया हुआ। दोस्तों ये रहे आज के प्रश्न। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हम रोज़ इसी तरह की वीडियो लाते रहेंगे जिसमें कि 50 प्रश्न होंगे। अगर आप रोज़ 50 प्रश्न पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।